देश में दो corona वैक्सीन को मिली मंजूरी की खबर से 2021 के पहले हफ्ते की शुरुआत धमाकेदार हुई। बीएसई सेंसेक्स पहली बार अड़तालीस हजार एक सौ छिहत्तर पर बंद हुआ। सप्ताह के पहले दिन यानी सोमवार 4 जनवरी को घरेलू शेयर बाजार में तेजी दर्ज की गई और ये उच्चतम स्तर पर आकर रुकी। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का प्रमुख इंडेक्स सेंसेक्स शून्य दशमलव छह चार फीसदी की तेजी के स्तर पर बंद हुआ। वहीं नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी एक सौ चौदह दशमलव चार शून्य अंक की बढ़त के स्तर पर बंद हुआ। देश में corona के दो वैक्सीन, भारत बायोटेक की स्वदेशी वैक्सीन और सीरम इंस्टीट्यूट की कोविशील्ड को आपातकालीन इस्तेमाल के लिए मंजूरी मिल गई है। दिग्गज शेयरों की बात करें तो आज TCS, Hindalco, Tata steel, ONGC और आइशर मोटर्स के शेयर हरे निशान पर बंद हुए। वहीं Hero MotoCorp, Kotak Mahindra bank, Bajaj finance, Adani ports और एशियन पेंट्स के शेयर लाल निशान पर बंद हुए। पिछले सप्ताह बीएसई सेंसेक्स आठ सौ पंचानवे दशमलव चार चार अंक यानी एक दशमलव नौ शून्य फीसदी मजबूत हुआ था। विशेषज्ञों के अनुसार आगे बाजार में उतार चढ़ाव जारी रहेगा, इसलिए निवेशकों को सावधानी बरतनी चाहिए।
खबरों में बने रहने के लिए Graminbharattv को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।